दोस्तों, अगर आप बहुत ही कम टाइम में Python Programming लैंग्वेज सीखना चाहते हो, आप अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हो, आपके पास टाइम बहुत कम है, आप इंटरव्यूज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर आपके पास कैसे भी टाइम कम है, जल्दी से जल्दी Python Programming लैंग्वेज सीखना चाहते हो, प्रोजेक्ट्स पे काम करना चाहते हो, अपना रिज्यूमे बिल्ड करना चाहते हो, तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में जो रिसोर्स आपको बताने वाला हूँ बहुत ही अच्छा है। अगर आप Python Programming लैंग्वेज को बहुत ही प्रिसाइज और बहुत ही अच्छे से कम टाइम में सीखना चाहते हो तो। हाय दोस्तों, मेरा नाम कैस है, मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं और स्टूडेंट्स के लिए मैं वीडियोस बनाता हूं, free online courses, jobs, internships. तो अगर आप एक स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इस चैनल पे आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलने वाले हैं। तो हाय गाइस, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं Practical Python Programming, एक ऐसा कोर्स जो मतलब उन्हीं लोगों के लिए है जो Python Programming लैंग्वेज को बहुत ही फास्ट वे में सीखना चाहते हैं, वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं वीडियो लेक्चर्स पे, वो सर्टिफिकेट के पीछे नहीं भाग रहे हैं, उनको केवल नॉलेज से मतलब है और नॉलेज बहुत ही कम टाइम में बहुत ही अच्छा नॉलेज, ऐसे स्टूडेंट्स के लिए ये कोर्स बहुत ही अच्छा है। यार ये कोर्स एक गिटहब पेजेस होते हैं, आप लोग को पता होगा अगर आपको गिटहब के बारे में नॉलेज है तो गिटहब पेज पे इसको डिप्लॉय किया गया है और हम डायरेक्टली बात करेंगे, कोई तामझाम की बात नहीं है। मैं लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहां से भी चेक कर सकते हो। और ये जो कोर्स है मेंटेन किया जाता है दोस्तों दबाइज, ये नाम आप लोग प्रोनाउंस कर लेना, दबाइज, I guess दबाइज ही लिखा। और ये जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोर्स है बहुत ही अच्छा है, इसमें आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं मिलेंगे, टोटली थ्योरेटिकल बेस्ड नॉलेज आपको थ्योरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल यहाँ पे रिटर्न पेजेस में मिलेंगे, यानी आपको आर्टिकल्स में मिलेंगे। तो ये टेबल ऑफ कंटेंट है, इसमें आपको Python Programming लैंग्वेज से रिलेटेड जितनी भी नॉलेज है, जितने भी की कॉन्सेप्ट्स हैं, सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। जैसे इंट्रोडक्शन, डेटा के साथ कैसे आप काम कर सकते हो, प्रोग्राम्स कैसे लिख सकते हो, क्लासेस, ऑब्जेक्ट्स, यानी अगर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सीखना है वो भी यहाँ पे दिया गया है। इसके साथ साथ आप पाइथन के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनके साथ और भी अच्छे से कैसे काम कर सकते हो, जनरेटर्स, कुछ एडवांस टॉपिक्स, इसके साथ साथ यहाँ पे लॉगिंग्स के बारे में, डिबगिंग्स के बारे में, टेस्टिंग के बारे में भी बताया गया है। और साथ में यहाँ पे पैकेजेस के बारे में भी आपको बताया जाएगा, ताकि आप कैसे पैकेज इंस्टॉल कर सकते हो, पैकेज कैसे क्रिएट करते हैं Python Programming लैंग्वेज में, ये सारा कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है। तो कोर्स के बारे में अगर थोड़ा सा हम जानना चाहें, लाइक मैं अगर आपको क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स के बारे में दिखाऊं तो आपको नॉलेज मतलब पता लग जाएगा कि ये कोर्स कितना अच्छा है। क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स में बात करें तो सबसे पहले introduction to classes, inheritance, special methods, then defining new exceptions. तो अगर मैं इनहेरिटेंस के बारे में बात करूं, मैं ऐसे रैंडमली चैप्टर सेलेक्ट कर रहा हूं ताकि आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट यहाँ पे दिखा सकूं। तो इनहेरिटेंस देख सकते हो, यहाँ पे आपको आर्टिकल्स मिलेंगे जहाँ पे एक्सप्लेनेशन होंगे, जैसे यहाँ पे चाइल्ड क्लास क्या होता है, पेरेंट क्लास क्या होता है, कैसे आप इनहेरिट कर सकते हो प्रॉपर्टीज़ को। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे कोड्स भी मिलेंगे। तो यार ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ से आप लोग पढ़ के बहुत ही फास्ट आप वीडियो लेक्चर्स देखते हो। यार वीडियो लेक्चर्स देखोगे तो क्या होगा कि टाइम वेस्ट होगा, पहले वीडियो देखो फिर इंप्लीमेंट करो। यहाँ पे क्या है कि आर्टिकल्स को आप बहुत ही फास्ट, बहुत ईजिली पढ़ सकते हो और बहुत ही फास्ट इसको इंप्लीमेंट भी कर सकते हो।
तो यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया गया है, जैसे न्यू मेथड्स कैसे क्रिएट करते हैं, रीडिफाइन कैसे करते हैं, ओवरराइडिंग क्या होता है, इसके साथ साथ इनहेरिटेंस में जो इनिट मेथड होता है वो क्या होता है। तो यहाँ पे हर एक चीज़ मिलेगा, ऐसा नहीं कि कुछ यहाँ पे स्किप किया गया है या फिर यहाँ पे कुछ मिस कर जाओगे आप, सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा, एक्सरसाइजेज में मिलने वाले हैं। तो यार ये कंप्लीट पैकेज है। आप लोग फिर वीडियो में कमेंट नहीं करना कि यार ये मतलब वीडियो लेक्चर्स नहीं है तो हमको समझ में नहीं आने वाला है। जो लोग समझना चाहते हैं, जो लोग पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, वो लोग इसको मिस नहीं करना चाहेंगे। तो गाइज ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो बहुत ही अच्छी थी। अच्छी इसलिए थी क्योंकि आपको कम टाइम में Python Programming लैंग्वेज सीखने को मिल जाएगा और ओपन सोर्स है बिल्कुल, इसमें कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है आप लोग का। तो जरूर से इसको चेक करो, अगर नहीं भी पढ़ना चाहते हो तो एक बार चेक कर लो, जिनको ज़रूरत है उनको शेयर कर सकते हो आपके फैमिली में, या फिर कोई फ्रेंड्स या फिर जूनियर सीनियर जिसको भी ज़रूरत हो इसको आप शेयर कर सकते हो। शेयरिंग is caring guys. तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning. Thank you.